अस्सलाम वालेकुम my dear students, हम आज पढ़ने जा रहे हैं एलिट्रेशन। तो जैसा कि मैंने आपको ड्यूरिंग the lesson ही पढ़वाया था एलिट्रेशन किसको बोलते हैं, तो हम देखेंगे alliteration is a figure of speech where a consonant sound is repeated at the beginning of the closely placed words. For example, the Puckering Pickle Parade, okay, but the bitter sweet bounty and makes a lip locking lemonade. तो आइए बेटा <clears throat> हम देखते हैं एलिट्रेशन बोलते किसको हैं। एलिट्रेशन सबसे पहले मैं कश्मीरी में बताऊंगा। एलिट्रेशन गो सह यम सात जन कुन त लाइनि मज या कुन त वर्सि मज, ओके, कांह यम सात जन कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट गژھِ, हाँ, कति यम जन क्लोजली प्लेस्ड वर्ड्स आसन, मुख्तलिफ वर्ड्स आसन कुन लाइनि मज या अकिस सेंटेंसस मज आसन मुख्तलिफ वर्ड्स, तिमन मज अगरे कांह कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट गژھِ मगर at the starting of the word. For example यह मे लिच example the Puckering Pickle Parade. वुचु सा यह अख लाइन यथ मज पकरिंग पी या प आवाज़ ये त प आवाज़ ये त यम त्रेशवै स्टार्टिंगस मज मुख्तलिफ वर्डन, पकरिंग अख वर्ड, पिकल ब्याक वर्ड, परेड ब्याक वर्ड, मगर यमन त्रेशवनी सिमिलैरिटी, ये इन तीनों की सिमिलैरिटी ये है कि ये तीनों वर्ड्स बेटा जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड यानी कि प से स्टार्ट होते हैं। This is technique is called alliteration. चलिए आगे, but the bitter sweet bounty, ब की आवाज़ रिपीट होती है, बात समझ में आई? ब बिटर ब बाउंटी, ओके, तो ब की आवाज़ जो है ये कॉन्सोनेंट है ब, तो ब की आवाज़ यहाँ पे क्या होती है रिपीट, लिहाजा this figure of speech, this technique is also called as alliteration. Makes a lip locking lemonade. Again इस लाइन में देखिए आप, इस वर्स में देखिए, ल एल ल और एल ल, तीनों के जो लफ्ज़ों के जो स्टार्टिंग अल्फ़ाबेट्स हैं वो एक तो कॉन्सोनेंट है और रिपीट हो रहे हैं, यहाँ पे भी ल, यहाँ पे भी ल, यहाँ पे भी ल, ओके, यहाँ पे हालांकि स भी कॉन्सोनेंट ही है लेकिन चूंकि रिपीट नहीं होता है लिहाजा एलिट्रेशन यहाँ किससे आ गया, ब और ब, यहाँ आ गया प से, ओके, तीनों जगह। लिहाजा इन शॉर्ट एलिट्रेशन हम तब कहते हैं जब किसी भी लाइन में, किसी भी वर्स में कोई कॉन्सोनेंट जो है वो अल्फ़ाबेटिकल साउंड जो है मुख्तलिफ साउंड मुख्तलिफ वर्ड्स में रिपीट हो इन the starting, okay. चलिए अब जो हमें पढ़ना है यहाँ पे है create section, circle the odd one out. तो यहाँ पे ऑड वन आउट निकालना है। फॉर एग्जाम्पल पहला है फेरी टेल्स, फैबल्स, कॉमिक्स और डॉल। फेरी टेल्स होगी कहानियाँ, फैबल्स भी होगी कहानियाँ, कॉमिक्स भी हो गई कहानियाँ, कहानियों की मतलब बुक एक। तो डॉल जो है वो अलग है, ये कोई कहानियों से रिलेटेड नहीं है। Library, cupboard, football, books. Library, okay, library में कबर्ड्स होते हैं, कबर्ड्स में बुक्स होते हैं, फुटबॉल तो किसी दूसरी जगह होता है, ठीक है, तो लिहाजा यहाँ पे आएगा football. Novels, toys, story books, text books.
टेक्स्ट बुक भी होती है बुक, स्टोरी बुक भी होती है बुक, नावल भी बुक ही होती है, लेकिन टॉयज़ बुक नहीं होती है, लिहाजा टॉयज़ बाहर निकलेगा। इस तरह से मैगजीन्स, नोटबुक्स, पीरियडिकल्स और न्यूज़पेपर्स। न्यूज़पेपर भी हम लाते हैं खरीद के और पढ़ते हैं, पीरियडिकल्स भी लाते हैं और पढ़ते हैं, मैगजीन्स भी, ये तीनों के तीनों वहीं से प्रिंट करके आते हैं। लेकिन नोटबुक जो है बेटा आपको पता है इसको क्या करना होता है, लिखनी होती है खुद, लिहाजा नोटबुक बाहर चला जाएगा। Now identify the correct spelling in each of the set of the words. हमें जो करेक्ट स्पेलिंग है वो निकालने हैं। विच, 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 विच का है, हाँ, W I C H, W H I C H, ये तीसरा आएगा W H I C H. दूसरा है वुड, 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 यहाँ पे है दूसरा W O U L D. ये जो वुड और ये जो वुड है, ये वुड के स्पेलिंग्स नहीं है, ये दोनों रॉन्ग है, डब्ल्यू ओ यू डी और डब्ल्यू यू डी, बल्कि सही है W O U L D. तीसरा है डिस्क्राइब, डिस्क्राइब, डिस्क्राइबी, तो सही है डिस्क्राइब, लिहाजा पहला वाला ही आएगा डिस्क्राइब। तीसरा एक्सप्लेन, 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 दोनों गलत हैं, पहला और लास्ट वाला, बीच वाला ठीक है, explain, E X P L A I N. There, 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 okay, ये कोई दियर नहीं है, ये भी कोई दियर नहीं है, बल्कि ठीक है T H E I R there, okay. चलिए तो बेटा अब जब हम पढ़ने जा रहे हैं that is adverb, सबसे पहली बात जो है हमें देखना है कि एडवर्ब कहते किसको हैं, ठीक है। तो चलिए देखिए, सबसे पहली बात जो है मैं बताऊंगा definition adverb. An adverb is a word which modifies a verb. तो सबसे पहली, इससे पहले कि मैं अब एडवर्ब की तरफ आऊँगा, मैं पहले वर्ब की तरफ आऊँगा। वर्ब किसको बोलते हैं? वर्ब बोलते हैं उसमें उस वर्ड को जिसमें एक्शन हो। For example run, okay, walk, okay, eat, dance, play, okay, etcetera. तो ये वाले जो वर्ड्स हैं इनको वर्ब कहते हैं क्योंकि इनमें एक्शंस है, ओके। अब एडवर्ब उसको कहते हैं, ये ऐसा वर्ड है जो कि वर्ब को मॉडिफाई करता है। फॉर एग्जांपल मैंने क्या लिखा, ही स्पीक्स लाउडली, वो स्पीक करता है जोर से। देखो बेटा ये जो ये स्पीक है ना, ये वर्ब है, क्या है ये, ये वर्ब है, गौर से देखना। और ये लाउडली जो है ये किसको डिफाइन करता है, ये स्पीक को डिफाइन करता है। ही स्पीक स्लोली, अगर मैं लिखूं स्लोली तो स्पीक करता है स्लोली, ये लाउडली क्या करता है, स्पीक, यानी कि इससे रिलेटेड है, ठीक है। तो ये बन गया एड वर्ब। बात समझ में आई? अगर नहीं आई मैं फिर से बताऊंगा। ही स्पीक्स, वो स्पीक करता है, बोलता है, मसला खत्म, कंप्लीट सेंटेंस बन गया। लेकिन ही स्पीक्स जो है ये क्या है, बेसिकली स्पीक क्या है, ही छोड़ो, ही तो प्रोनाउन है, स्पीक क्या है, ये वर्ब है, है ना। तो ये जो लाउडली है जोर से, यानी कि वो स्पीक करता है जोर से, जोर जोर से बात करता है। तो लाउडली किसको दिखाता है, स्पीक करने को। लाउडली करता है क्या, स्पीक, लिहाजा लाउडली हो गया बेटा एडवर्ब, क्योंकि मैंने पहले ही लिखा ना वो वर्ड जो वर्ब मॉडिफाई करता है वर्ब को, वर्ब कौन है, स्पीक, लिहाजा लाउडली हो गया एडवर्ब क्योंकि ये मॉडिफाई करता है स्पीड, स्पीक को।
दूसरी एग्जांपल लीजिए बेटा, Sam drives fast. Sam drives fast, Sam तेज तेज तेजी से चलता, sorry, Sam drives fast, Sam तेजी से गाड़ी चलाता है, या सैम जब ड्राइव करता है तो तेज ड्राइव करता है। अब यहाँ पे तो समझ आता है, for example Sam drives, okay, Sam drive करता है, ओके, क्या ड्राइव करता है? कार ड्राइव करता है, साइकिल ड्राइव करता है, that is a secondary question. Sam drives, तो ड्राइव्स जो है, सैम जो है पहले ये नाउन है, उसके बाद जो ड्राइव्स है ये क्या है बेटा? हाँ, वर्ब। ओके, अब ड्राइव्स जो है इसको मैं लिखता हूँ ड्राइव्स फास्ट, सैम तेज ड्राइव करता है। अब ये फास्ट क्या करता है? फास्ट करन ये ड्राइव, कत आईवा समझ, यह ड्राइविंग करन मगर करन फास्ट, गो फास्ट करन क्या ये ड्राइविंग, लिहाजा ये बन गया एडवर्ब क्योंकि ये इस वर्ब को मॉडिफाई करता है। ओके, अब चलिए अब हम पढ़ेंगे जो कि बुक पर है, adverb of time, adverb of manner, adverb of frequency और एडवर्ब ऑफ प्लेस। ये मुख्तलिफ जो है टाइप्स हैं एडवर्ब्स की, राइट। चलिए तो सबसे पहले आ गया एडवर्ब ऑफ टाइम। ओके, अब एडवर्ब ऑफ टाइम क्या हो गया? Tells us the time when the action is done. हमको एडवर्ब ऑफ टाइम वो टाइम बताता है जिस वक्त कोई काम हो गया हो। They answer the question when, अक्सर वो व्हेन, चलिए छोड़िए ये, ये छोड़िए आप ये वाला सेंटेंस, मैं आपको सिंपली क्लियर किए देता हूँ एडवर्ब ऑफ टाइम होता क्या है। तो बेटा जी एडवर्ब ऑफ टाइम हमें बताता है वो टाइम जिस टाइम एक्शन हुई हो। For example John will play afterwards, John बाद में खेलेगा। कब खेलेगा जॉन? क्या जॉन प्ले करेगा आफ्टरवर्ड्स। ये जो आफ्टरवर्ड्स है ये एडवर्ब है, लेकिन है एडवर्ब ऑफ टाइम, यानी कि जॉन गिंद पत, ये जन ये पत यह टाइम, यानी कि वनकन न कह फ्यूचरस मज। कत समझ यिवान? यह गो एडवर्ब ऑफ टाइम। कर सा गिंद है सह गिंद पत, वो बाद में खेलेगा आफ्टरवर्ड्स। I will eat now, बह हसा खेमह वनकन, यानी कि नाउ इस time, this time, present time में मैं खाऊँगा। तो ये नाउ जो है ये एडवर्ब है, लेकिन है एडवर्ब ऑफ टाइम क्योंकि ये टाइम दिखाता है now. Okay, I will eat, okay afterwards, मैं बाद में खाऊँगा, या I will eat afterwards, मैं बाद में खाऊँगा। ओके, उसके बाद एडवर्ब ऑफ मैनर।